जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हिंदू कैलेंडर के बारहवें महीने की शुरुआत मीना संक्रांति से शुरू होती है। इस दिन सूर्य मीन राशि में प्रवेश करते हैं। सूर्य का मीन राशि में आना मीना संक्रांति कहलाता है। इस साल 14 मार्च 2020 को सूर्य गुरु की राशि मीन राशि में प्रवेश करेंगे। मीन राशि के स्वामी गुरु से सूर्य का मित्रतापूर्ण संबंध है। ऐसे में ग्रहों का इस तरह संयोग बहुत ही शुभ और लाभकारी बना हुआ है। सूर्य का मीन राशि में आना मीन संक्रांति कहलाता है। सूर्य का मीन राशि में जाना राशि चक्र की सभी बारह राशियों पर प्रभाव डालता है। लेकिन इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वृषभ राशि की। दोस्तों, सूर्य देव आपकी राशि के ग्यारहवें भाव में गोचर करेंगे, जो कि संपत्ति खरीदने के योग बनाते हैं। ग्यारहवां भाव जो होता है, वो लाभ भाव होता है। सूर्य का आपकी राशि के ग्यारहवें भाव में होना आपको वाहन और संपत्ति सुख प्रदान करने का योग बनाता है। दोस्तों के साथ संबंध मज़बूत बनाता है। सूर्य का आपकी राशि के ग्यारहवें भाव में होना आपको आर्थिक मुनाफा कराएगा, आपकी आय में वृद्धि होगी। कार्य क्षेत्र में आपको किसी तरह की बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकती है। यह आपको बोनस के रूप में या फिर पदोन्नति के रूप में आपको मिल सकती है। वहीं समाज में भी आपका औहदा ऊँचा रहेगा, आपका स्तर ऊँचा उठेगा। लोग आपके कार्यों की, आपके व्यवहार की प्रशंसा करेंगे। आपको समाज के गणमान्य लोगों से मिलने जुलने का मौका मिलेगा। सामाजिक और धार्मिक कार्यक्रमों में भाग लेने का मौका मिलेगा। वहीं बड़े भाई बहनों के साथ रिश्ते मधुर स्थापित होंगे, दोस्तों के साथ रिश्ते अधिक मधुर बनेंगे और दोस्तों के साथ घूमने फिरने का प्लान इस समय आप बना सकते हैं। दोस्तों, सूर्य का आपकी राशि के ग्यारहवें भाव में होना आपके लिए आय के स्रोत खोलता है, मुनाफा कराने वाला होता है, लाभकारी सिद्ध होता है। सूर्य का आपकी राशि के ग्यारहवें भाव में आना आपके लिए बेहद लाभकारी सिद्ध होने वाला है। तो दोस्तों, खुश हो जाइए और खुशियां मनाइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।